Academy के यूट्यूब चैनल पर आप सभी साथियों का स्वागत है। डियर डियर बात करेंगे शिक्षा जगत से जुड़ी हुई तमाम महत्वपूर्ण खबरों पर, लेकिन आगे बढ़ने से पहले जितने लोग चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। डियर बात करेंगे नई शिक्षा सेवा चयन आयोग के कहीं ना कहीं जो कैलेंडर है वो फंसता जा रहा है। जब तक नया अधियाचन नहीं मिल पाएगा तब तक कैलेंडर नहीं जारी होगा। बात करेंगे ग्राम विकास विभाग में ढाई हजार पदों पर एक बड़ी भर्ती का विज्ञापन की बात की है माननीय डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य जी ने। साथ ही बात करेंगे कि अब बीएड चयनित जो अभ्यर्थी हैं, ब्रिज कोर्स अगर इनको नहीं कंडक्ट होता है तो क्या ये सेवा में रहेंगे या होंगे बाहर, पूरी तरीके से इस पर भी चर्चा करेंगे। लेकिन जितने लोग चैनल पर पहली बार जुड़ रहे हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। ये आपकी स्क्रीन पर पहली अपडेट आप देख सकते हैं, नई भर्ती का अधियाचन मिलने के बाद जारी होगा परीक्षा कैलेंडर। उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग के पास अब तक कोई भी नई भर्ती नहीं है। प्रदेश में शिक्षा सेवा चयन आयोग ने परीक्षा कैलेंडर जारी करने के लिए कमेटी का गठन तो कर दिया, लेकिन अभ्यर्थियों को कैलेंडर के लिए भी इंतजार करना पड़ सकता है। आयोग को किसी भी नई भर्ती का अधियाचन नहीं मिल सका है। कैलेंडर तभी जारी किया जा सकेगा जब आयोग को भर्तियों का अधियाचन मिलेगा। वर्तमान में आयोग के पास केवल दो लंबित भर्तियां हैं, जिनके तहत राजकीय महाविद्यालय में असिस्टेंट प्रोफेसर के पद और राजकीय माध्यमिक विद्यालयों में टीजीटी पीजीटी के पदों पर भर्तियां होनी हैं। दोनों भर्तियों के लिए साल 2022 में अगस्त में इनका आवेदन लिया गया था। प्रक्रिया पूरी तरीके से आवेदन की कंप्लीट है, केवल परीक्षा की तिथि घोषित करना ही इनको शेष रह गया है। परीक्षा कैलेंडर जारी करने के लिए आयोग के पास फिलहाल किसी नई भर्ती के लिए अधियाचन नहीं है। अभ्यर्थियों के आंदोलन के मद्देनजर आयोग ने शासन को और संबंधित विभाग को पत्र भेज करके प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए रिक्त पदों का अधियाचन मांगा है, लेकिन प्रक्रिया लंबी है, सो आयोग को अधियाचन मिलने में वक्त लगेगा। मैंने आपको पहले भी बताया था कि जो डीएलएड के अभ्यर्थी हैं लगातार वो दबाव बनाए हैं और अठहत्तर हज़ार नई प्राथमिक स्तर के जो पद रिक्त है उनकी उन्होंने ऐलान किया था और साथ ही साथ पद जल्द से जल्द भरने का आश्वासन दिया था माननीय कीर्ति पांडे मैम ने, जो कि आयोग के अध्यक्ष, उन्होंने अधियाचन मांगा है सरकार से। जैसे ही इस पर अधियाचन प्राप्त होगा नई शिक्षक भर्ती का कैलेंडर को लेकर के तभी कैलेंडर जारी होगा। लेकिन उसके पहले उत्तर प्रदेश में यूपीटीटी का एग्जाम सबसे पहले कंडक्ट होगा और उसके बाद नई प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी होगा। लेकिन फिलहाल अभी इस इन सब के बीच में नई भर्तियों को जो उम्मीद है वो कम है, क्योंकि जो बड़ी परीक्षाओं में फंसा है आयोग, जो असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती है, टीजीटी पीजी का पीजीटी का एग्जाम है, जब ये कंडक्ट होगा तब नई भर्तियों का जब अधियाचन प्राप्त होगा आयोग को तभी कैलेंडर जारी होगा। साफ तौर पर लिखा हुआ है, आयोग और शासन के बीच समन्वय के अभाव में लंबित है भर्तियां। आप देख सकते हैं बड़ी परीक्षाओं में फंस चुके हैं आयोग। नई भर्तियों की उम्मीदें फिलहाल अभी कम दिख रही हैं, क्योंकि इसका जो प्रोसेस होता है वो एक लंबा प्रोसेस होता है और उसके अकॉर्डिंग ही कहीं ना कहीं जो अध्यक्ष है उनको अपना वर्कआउट करना होगा। बात कर लेते हैं अगली अपडेट की। अगली अपडेट आप देख सकते हैं, केशव प्रसाद मौर्य जो कि उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री, उन्होंने साफ तौर पर कह दिया है कि ग्राम विकास विभाग में 2500 खाली पदों को जल्द भरा जाए। उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य ने ग्राम विकास विभाग में रिक्त पड़े 2500 पदों को जल्द भरने के लिए निर्देश दिए हैं। कहा है कि खंड विकास अधिकारी बीडीओ के पदों पर प्रोन्नति के बाद विभागीय प्रोन्नति समिति डीपीसी की बैठक पूरी हो चुकी है। जल्द ही सौ से अधिक बीडीओ विभाग को मिल जाएंगे। भर्ती में उन्होंने आरक्षण नियमों के पालन का भी निर्देश दिया है। वो मंगलवार को विभागीय कामकाज की समीक्षा कर रहे थे। उन्होंने अधिकारियों को निर्देश दिया है कि जिन पदों का अधियाचन भेजना है बाकी हो फिर तत्काल भेजें। यानी कि आप देख सकते हैं कि मुख्यमंत्री जी ने किस तरीके से स्पष्ट तौर पर कहा है कि हर विभाग का अधियाचन तुरंत पहुंचे और कहीं ना कहीं जो भर्तियां लंबित हैं प्रदेश में उनको तेज गति के साथ, स्पीड के साथ भर्ती प्रोसेस को कंप्लीट किया जाए। इसी के क्रम में 2500 पदों पर जो भर्ती का विज्ञापन है जल्द जारी होगा, ऐसा डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य जी कह रहे हैं। साथ ही उन्होंने कहा है कि आरक्षण की विसंगति ना होने पाए, उसको पूरी तरीके से फॉलो करके ही भर्ती प्रक्रिया को आगे प्रोसीड करना है। डियर बात कर लेते हैं बीएड चयनित अभ्यर्थियों से जुड़ी बड़ी अपडेट पर, क्योंकि आप जानते हैं यहाँ पर कुछ साथी लगातार कमेंट कर रहे हैं कि सर जब 8 अप्रैल 2023 को माननीय सर्वोच्च न्यायालय में क्लैरिफिकेशंस किया गया था तो वहां पर यह कहा गया था कि 11 अगस्त 2023 के पहले के जो बीएड के चयनित शिक्षक साथी हैं वो सारे सेव किए जाते हैं, लेकिन उनका मामला किसी भी कोर्ट ऑफ लॉ पर चैलेंज ना हो, लेकिन उनको एक वर्ष के भीतर छः माह का ब्रिज कोर्स करना होगा। ये सरकार की नैतिक जिम्मेदारी है। फिलहाल उसी को लेकर के अभ्यर्थी कमेंट कर रहे हैं कि सर क्या होगा, क्योंकि 8 अप्रैल आप जानते हैं कई महीने का समय फिर बीत गया और आज तक ऐसी कोई संस्था कंडक्ट नहीं करवा पा रही है, केंद्र सरकार हो या ncte हो या राज्य की राज्य सरकार हो, जो छः माह के ब्रिज कोर्स को कंडक्ट करवा पाए बीएड चयनितों को लेकर के। फिलहाल जैसे ही इनका एक साल का टाइम ऑफ पीरियड बीत जाएगा, क्या ये सिस्टम में बने रहेंगे या इनको फिर से छूट दी जाएगी। देखिए डियर, चूँकि जो ब्रिज कोर्स का मैटर है इसमें कहीं ना कहीं अभ्यर्थियों की कोई गलती नहीं है। ब्रिज कोर्स के लिए सरकार को जिम्मेदार ठहराया गया है, क्योंकि उत्तर प्रदेश में आपने देखा था उनहत्तर हजार की एक प्राथमिक शिक्षक भर्ती हुई है जिसका विवाद अभी भी फिलहाल सुप्रीम कोर्ट में लंबित है, आप जानते हैं। लेकिन यहाँ पर जो बीएड के कैंडिडेट चयनित हैं उन्होंने कई बार मामले को इलाहाबाद हाई कोर्ट में प्रोसीड किया है, कहीं ना कहीं लगाया है। इलाहाबाद हाई कोर्ट में एफिडेविट लगा करके, एप्लीकेशंस लगा करके सुनवाई के लिए उन्होंने बाध्य किया था और ये मांग की थी सरकार से कि जो हमारा ब्रिज कोर्स है वो हम हमको नहीं हो पा रहा है, इसमें हमारी कोई गलती नहीं होनी चाहिए। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने स्पष्ट तौर पर कहा था कि इस पर आपकी कोई प्रॉब्लम्स नहीं है, ये राज्य सरकार की जिम्मेदारी है और उसके लिए राज्य सरकार को उन्होंने कड़ी फटकार भी लगाई थी। तो फिलहाल अगर बीएड चयनित एक वर्ष के भीतर छह माह का ब्रिज कोर्स नहीं भी कर पाती हैं तो निश्चित तौर पर उसके लिए सरकार जिम्मेदार होगी और ncte जो बॉडी रेगुलेटरी है, अथॉरिटी है, उसको भी दोषी पाया जा सकता है। फिलहाल अभी कई माह और बाकी हैं, देखने वाली बात यह होगी कि क्या सरकार इस पर अमल करती है माननीय सुप्रीम कोर्ट के दिशा निर्देश को। लेकिन फिलहाल जो चयनित हैं 11 अगस्त 2023 के पहले उनका किसी भी कोर्ट पर कोई मामला चैलेंज नहीं है। वो सारे बीएड के जो चयनित कैंडिडेट हैं वो सेफ हैं। लेकिन जिनका भी मैटर किसी भी कोर्ट ऑफ लॉ पर चैलेंज है और 11 अगस्त 2023 के बाद हुआ है भर्तियां, वो सारे शिक्षक जो साथी हैं बीएड के, निश्चित तौर पर उनका हटना लगभग तय है। उम्मीद करता हूं सारे डाउट क्लियर हुए होंगे। चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।